हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं ECS T10 में होने वाले आज के दूसरे मुकाबले की। RSCC मतलब Raval Sporting और यहाँ पर बांग्लादेश किंग के बीच में मुकाबला होने वाला है। यहाँ पर दोनों मतलब देखो बांग्लादेश सीसी तो बहुत दिनों के बाद ये मुकाबला खेल रही है, पंद्रहवां मुकाबला था इनका जो इनका आखिरी मुकाबला था, और अब ये देख लो 34th मुकाबला है। तो करीब करीब तीस मुकाबलों बीस मुकाबलों के बाद आ रहे हैं ये खेलने के लिए। तो एक दिन मतलब पाँच से सात एक पूरा हफ्ता इन्हें रेस्ट दिया गया, उसके बाद यहाँ पर हमें आते हुए दिखेंगे, खेलते हुए दिखेंगे। Raval Sporting ने कल ही अपने मुकाबले खेले हैं, कल ही अपना एक मुकाबला जीत कर भी आ रहे हैं। बढ़िया टीम है आपके लिए Raval Sporting, आपको ठीक ठाक परफॉर्म करके दे देगी। बांग्लादेश किंग सीसी ने इतना बढ़िया अभी तक परफॉर्म नहीं करा, अपना पिछला मुकाबला भी हार कर आ रहे हैं। तो वो सारी की सारी डिटेल अभी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको जो है telegram पे जुड़ना है। फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलेगा। ग्रैंड लीग्स की टीम भी चाहिए, ग्रैंड लीग की टीम भी आपको telegram पे मिल जाएगी। तो अभी जो हम यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले वेदर रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो कोई भी चांस नहीं है रेन के। टेम्परेचर जो है भैया वो 13 से लेके 18 डिग्री सेल्सियस के बीच तक रहने वाला है। और अगर आप देखोगे ह्यूमिडिटी तो वो 74% ह्यूमिडिटी है हमारे पास। pitch report की अगर आप बात करोगे, बैटिंग फ्रेंडली पिच है, बाउंड्री छोटी हैं तो हाई स्कोरिंग मुकाबला हमें देखने को मिल सकता है। और अगर कहीं RSCC की टीम बढ़िया परफॉर्म कर जाती है तो आपको बहुत बढ़िया मतलब बहुत बढ़िया रन्स बनते हुए दिख जाएंगे। Average first inning score 118 run. Record of chasing अगर आप देखोगे तो चेज करते हुए तीन बार जो है टीम यहाँ पर जीती है, दो बार यहाँ पर हारी है। यहाँ पर कल ही जो एक मुकाबला हुआ 160 रन इतना मारे। सामने वाली टीम बांग्लादेश किंग का भी देख लो, दो ही मुकाबले, तीन मुकाबले ये जीती है और तीन उसमें से दो मुकाबले ये जीती है। RSCC का ये आखिरी मुकाबला है टूर्नामेंट का। बांग्लादेश सीसी अभी बैक टू बैक मुकाबले खेलने वाली है। यहाँ पर किसजीत पटेल आपके पास है छः पैंसठ अट्ठाईस चालीस एक छः बासठ। हो सकता है अगले मुकाबले में बढ़िया परफॉर्म कर जाए। वैसे किसजीत पटेल कैप्टन रखा हुआ था मैंने, किसी ने रखा हुआ था, मैंने रखा हुआ था कैप्टन। वो कल मैंने आपको सारी की सारी जो स्क्रीनशॉट्स थे वो मैं आपको telegram पे प्रोवाइड करवा चुका हूँ कि कौन कौन जीता है कौन कौन नहीं। विनिंग स्क्रीनशॉट अगर आपको देखने होंगे तो वो आपको telegram पे मिल जाएंगे। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ईशान पटेल आपके पास है उन्नीस रन बाईस रन के साथ एक विकेट, तेरह रन के साथ एक विकेट, जीरो रन के साथ एक विकेट और यहाँ पर जीरो रन। फिर उसके बाद मानिश आपके पास है तीस रन के साथ एक विकेट, एक रन, जीरो रन के साथ दो विकेट, जीरो रन के साथ एक विकेट, फोर्टी सेवन रन, सात रन, छः रन के साथ दो विकेट। गुरविंदर सिंह दो रन, सत्ताईस रन, छत्तीस, जीरो, बत्तीस, छः और एटी सेवन। पिछले मुकाबले में बढ़िया परफॉर्म करा है गुरविंदर सिंह ने, एटी सेवन रन मारे। दो ही प्लेयर्स हमारे पास थे भैया, किसजीत पटेल ने मारे और गुरविंदर सिंह ने मारे। दोनों ही प्लेयर्स हमारे पास मतलब मेरी टीम में थे, कैप्टन मेरा किसजीत था, तो वो टीम बहुत बढ़िया परफॉर्म करी, वन साइडेडली आपको जितवा कर गई। यहाँ पर शुभदीप दीप की अगर मैं बात करूँ तो 19 रन, एक रन, तीन रन, छः रन, ज़ीरो रन और सात रन। फिर उसके बाद अमित दास आपके पास है एक विकेट, चालीस रन के साथ एक विकेट। उसके बाद यहाँ पर अभिषेक बोरकार दो विकेट दो विकेट, चार रन के साथ एक विकेट, ज़ीरो रन के साथ एक विकेट और आठ रन। फिर उसके बाद मोहम्मद रिजवान आपके पास है एक रन इसने पिछले पिछले मुकाबले में। फिर उसके बाद गुरंग पिछले मुकाबले में दो विकेट, एक ऐसा मात्र प्लेयर जिसने भैया पिछले मुकाबले में विकेट चटकाई दो। यहाँ पर अगर आप देखोगे दो विकेट सिर्फ और सिर्फ मानिश ने और गुरंग ने ही चटकाई थी और किसी ने नहीं चटकाई। यहाँ पर अभिषेक बुरकार ने ठीक ठाक बॉलिंग करवाई, इक्कीस रन इसने भी खाए, इक्कीस रन मानिश ने भी खाए, पर मानिश ने दो विकेट चटका दी तो ये ज़्यादा इकोनॉमिकल रहा, मतलब ज़्यादा बढ़िया रहा। ईशान पटेल आपके पास एक बढ़िया पिक है, पिछले मुकाबले में चला नहीं, इसका ये मतलब नहीं है कि आपको रन्स नहीं मार के दे सकते, आपको बॉलिंग नहीं करवा के दे सकता। मेन बात ये बैटिंग इतनी बढ़िया नहीं कर रहा है पर बॉलिंग बहुत बढ़िया कर रहा है। तो ईशान पटेल टीम में से तो नहीं निकालूंगा, कैप्टनसी ग्रैंड लीग में दूंगा, स्मॉल लीग में नहीं। उसके बाद मोहम्मद रिजवान आपके पास है, दो ओवर इसने करवाए हैं, जीरो विकेट। यहाँ पर केसीसी की अगर मैं बात करूँ, तीन मुकाबले अपने जीते हैं, दो मुकाबले यहाँ पर हारे हैं। वैसे अगर आप देखोगे तो ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही है सामने वाली टीम से, मतलब RSCC से ज़्यादा बढ़िया इन्हीं की परफॉर्मेंस रही है। पर पिछला मुकाबला ये हार कर आ रहे हैं, पिछला मुकाबला RSCC जीत कर आ रहे हैं और RSCC ज़्यादा टच में है क्योंकि कल ही इन्होंने तीन मुकाबले अपने कंप्लीट करे हैं RSCC ने। तो वैसे भी आखिरी मुकाबला है ये RSCC का और KCC का अभी आ, कई सारे मुकाबले बचे हुए हैं, मतलब आज ही शायद इनके तीन मुकाबले हैं, तो वो देख के चलना है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जुबैद मियाँ आपके पास है बाईस रन, सात रन, जीरो रन। फिर उसके बाद यहाँ पर एस मियाँ इकतीस, सैंतीस और सत्ताईस। पिछले तीन मुकाबलों में बढ़िया परफॉर्म करा है, कंसिस्टेंसी से परफॉर्म करा है। एस असजद आपके पास एक, एम असजद आपके पास एक बढ़िया पिक है, बहत्तर रन यहाँ पर मारे थे, इसकी वजह से सिलेक्शन भी बहुत ज़्यादा इस प्लेयर की होनी भी चाहिए वैसे। एमडी सफ़ीउल्लाह आपके पास है सत्ताईस रन के साथ एक विकेट, एक रन के साथ दो विकेट। एस इस्लाम पच्चीस रन के साथ एक विकेट, दो रन के साथ चार विकेट, एक विकेट और आठ रन। फिर उसके बाद एस सिराज, एम सिराज आपके पास है आठ रन, पाँच रन के साथ दो विकेट, एक विकेट और एक रन। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं एम रहमान आपके पास है दो विकेट, एक विकेट और यहाँ पर पच्चीस रन। उसके बाद टी अहमद आपके पास है नौ रन के साथ एक विकेट। अब यहाँ पर एच अनिमुल के अगर आप बात करोगे ना, पिछले मुकाबले में विकेट नहीं चटकाई है, पर वैसे अगर आप देखो बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट प्लेयर है एच अमीनुल। पिछले मुकाबले में इसने बॉलिंग ही नहीं करवाई थी, मेन दिक्कत ये थी। अब मेन बात ये है कि भैया अमीनुल बॉलिंग पिछले मुकाबले में मतलब यहाँ पर करवाई थी, यहाँ पर एक भी एक भी ओवर नहीं करवाया और सामने वाली टीम ने जल्दी चेस कर लिया था, तो इस वजह से नहीं तो आखिरी ओवर अमीनुल को ही मिलने वाला था। एम रहमान आपके पास है दो ओवर करवाए, टी अहमद ने एक विकेट चटकाई, एम डी सफ़ीउल्लाह ने दो विकेट चटकाई, फिर एम सिराज ने यहाँ पर दो ओवर करवाया और यहाँ पर सफ़ीउल्लाह ने यहाँ पर एक पॉइंट तीन ओवर मतलब वही नौ बॉल्स कंप्लीट करी थी, नौ बॉल में पच्चीस रन खाए। तो ये देख सकते हो ज़्यादा बढ़िया इनकी बॉलिंग भी नहीं है, ज़्यादा बढ़िया सामने वाली मतलब RSCC की टीम की बॉलिंग भी नहीं है, दोनों ही टीम्स की बैटिंग मेन है तो बैट्समैन ज़्यादा होने चाहिए आपके पास। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी जो हम यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस टीम के बाद डिस्कस कर लेते हैं।
टीम डिस्कस करने से पहले जिन भाई ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा है, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाई ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी है, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर। किसजीत पटेल आपके पास है, जे मियाँ, दोनों प्लेयर्स बढ़िया हैं, दोनों प्लेयर्स रख सकते हो, दोनों के दोनों रख जाओ। ऑलराउंडिंग सेक्शन में बहुत ज़्यादा प्लेयर्स हैं, इसीलिए जे मियाँ नहीं रख पाया मैं, नहीं तो मैं जे मियाँ को भी रखता। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ और कोई प्लेयर है नहीं, ये पंडित खेलेगा नहीं, बहुत कम चांसेज हैं। एच अमीनुल बॉलिंग नहीं करवाई इसने पिछले मुकाबले में, तो ये देख के चलना, और करवाएगा तो एक ही ओवर करवाएगा, एक ओवर से ज़्यादा ओवर नहीं करवाने वाला है। दो ओवर बहुत कम चांसेस हैं कि एच अमीनुल को दो ओवर मिलेंगे। सामने वाली टीम के बैट्समैन बहुत बढ़िया हैं, तो एच अमीनुल को आप ड्रॉप कर सकते हो अपनी स्मॉल लीग में से, इसकी जगह एम असजद लेकर जा सकते हो। एम असजद एक बढ़िया पिक रहेगा आपके लिए। अगर एस मियाँ खेलता तो एस मियाँ को लेकर जा सकते हो। मैं आ, हो सकता है भैया मैं अमीनुल को ना लेकर जाऊँ अपनी फाइनल टीम में, तो वो देख के चलना। ये देखो पॉइंट्स इसीलिए ज़्यादा हैं क्योंकि भैया आर एस सी सी मतलब के सी सी की टीम ने यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसने तीन विकेट एक मुकाबले में चटकाई थी। वैसे विकेट कंसिस्टेंसी है इसके पास, पिछले मुकाबले में एक भी ओवर नहीं करवाया तो वो दिक्कत है, पर ड्रॉप नहीं करेंगे क्योंकि रिस्क हो जाएगा बहुत बड़ा अगर मैं ड्रॉप कर दूंगा ना इसे। और अगर कहीं इसने एक ओवर में दो विकेट चटका ली तो गालियाँ मुझे ही पड़ने वाली हैं, तो इस वजह से मैं नहीं ड्रॉप करने वाला। नाइन्टी परसेंट सिलेक्शन ये जो वो हो जाता है ना कि ये एक तो नाइन्टी परसेंट का प्रेशर और एक ऊपर से आप, आप लोगों का प्रेशर कि भाई तूने हरा दिया, भाई ये कर दिया, भाई वो कर दिया, तो वो दिक्कत हो जाती है। इसलिए मैं अमीनुल को लेकर जाऊंगा। मैं अपनी टीम में जो है एक आधी टीम में नहीं रखूँगा। मेरे से अगर पूछोगे कि भैया अपनी टीम दे दो तो वो अपनी टीम वही वाली होती है। एक तो आपकी बन जाती है भाई प्रेशर वाली टीम की, अच्छा आपको जितवाना ही जितवाना है, कैसे ना करके सेफ सेफ ऑप्शंस लेने ही हैं। अब जैसे कल मैंने किसजीत पटेल का रिस्क लिया था तो वो चला, तो वो बढ़िया चीज़ थी। अगर वो नहीं चलता ना तो वही गालियाँ मुझे पड़ने वाली थी कि भैया तूने बोला किसजीत पटेल और हमारा किसजीत पटेल चला नहीं, हमारा पैसा चला गया, हमारा डूब गया। तो वो वाली बात होती है भैया, रिस्क लोगे। और वही टीम मैंने लगाई थी और वो हर एक हर एक जगह जीती है वो टीम। एस इस्लाम आपके पास है, एम असजद आपके पास है और ए दास आपके पास है। देखो एम असजद आप आराम से ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। थर्टी सिक्स परसेंट सेलेक्शन है। तो के सी सी का प्लेयर एक बहुत बढ़िया प्लेयर है और के सी सी ने कम मैचेस खेले हैं और उसके बावजूद यहाँ पर आर सी सी से मतलब आर एस सी सी के प्लेयर से ज़्यादा पॉइंट्स हैं, तो वही वाली बात आप क्लास देख सकते हो प्लेयर की। मेन बात ये थी कि एक मुकाबले में बहत्तर रन मार दिए थे, वो, वो पॉइंट्स बहुत ज़्यादा यहाँ पर है, सौ पॉइंट तो उसी के ही हैं, वही मान के चलो। ऑलराउंडिंग सेक्शन एम मनवानी आपके पास है, जी महेश मायावंशी आपके पास है, जी सिंह और आई पटेल, फिर उसके बाद एम सिराज नीपो ट्राई करना चाहते हो ग्रैंड लीग प्लेयर। उसके बाद अगर मैं बात करूं अभिषेक बुरकार, देखो ट्राई कर लेना अभिषेक बुरकार को। अभिषेक बुरकार को बिल्कुल ही बहुत कम प्लेयर्स ने ट्राई कर रखा है, आप कर क्या सकते हो। देखो आई पटेल आ रहा है ऊपर, जी सिंह आपके पास है, जी सिंह ने पिछले मुकाबले में सत्तासी रन मारे, इसने दो विकेट चटकाई, इसने दो विकेट चटकाई, तो ये चारों के चारों प्लेयर्स ही बढ़िया हैं। वैसे तो अगर आप ड्रॉप करना चाहते हो आई पटेल को ड्रॉप करके अभिषेक बुरकार पर रिस्क रहेगा तो रिस्क लेकर जाना चाहते हो, रिस्क आपके पास है, आप ले सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। एम सफ़ीउल्ला, एम जामिल और you answer. You answer मैं नहीं लेकर जाऊंगा, मतलब पर्सनली अगर आप मेरी बात करो तो मैं एम रहमानी लेकर जाऊंगा, पर अभी के लिए रिस्क थोड़ा सा कम ले रहा हूँ मैं, you answer को इसीलिए लेकर जा रहा हूँ क्योंकि सामने वाली टीम का भी हमारे पास बॉलर होना चाहिए। तो ये प्लेयर्स, ये टीम हमारे पास अभी के लिए फाइनल टीम है। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। सबसे पहला कैप्टनसी जो है यहाँ पर किसजीत पटेल को दे रखी है, vice captaincy M Safiullah drop कर सकते हो किसजीत पटेल की एज अ कैप्टनसी आप दे सकते हो भैया एम मनवानी को या तो जी मयावंशी को। फिर उसके बाद ए दास आपके पास है, एस इस्लाम है, एच अमीनुल है, आई पटेल हैं। उसके बाद अगर आप देखो जी सिंह है, एम जामिल है और यहाँ पर you answer. पूरी की पूरी टीम आपके लिए स्मॉल लीग फेवरेबल है। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, G Singh as a captain, vice captain जो मैंने रखा है वो एम जामिल रखा हुआ है। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे जी मयावंशी आपके पास है, एम मनवानी आपके पास है, एम सिराज है, एस इस्लाम है, एच अमीनुल है, एस डेब है, के पटेल हैं, एम रहमान और एम सफ़ीउल्ला। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।